हाय गाइस, मेरा नाम है संचित और आप देख रहे हैं TechBar. और OnePlus 8 को मैं कुछ दिनों से यूज़ कर रहा हूँ। मेरा डेली ड्राइवर था ये फ़ोन और इसने काफ़ी इंप्रेस किया है मेरे को। एक बात मैं यहाँ पर क्लियर कर देता हूँ, मेरे हिसाब से ना अगर कोई भी इसको खरीदेगा तो वो इसकी डिज़ाइन के लिए और दूसरा इसके सॉफ्टवेयर एक्सपीरियंस के लिए। मैं आप लोग को समझाता हूँ मैं क्या कह रहा हूँ। अगर मैं इसको इसके कंपटीशन के साथ कंपेयर करूँ तो सबसे बुरा कैमरा मुझे इस फ़ोन का लगा है। रीज़न है इसके पीछे, मैं डिटेल में बुरा नहीं कहना चाहूँगा, बट लिटरली कलर्स के मामले में बहुत ही ज़्यादा बुरा परफॉर्म करता है यार ये। अगर मैं आप लोग को थोड़ी बहुत यहाँ पर कैमरा सैंपल दिखाऊं तो देखो हर तरीके से ना कंसिस्टेंट है ये कि बहुत ही ज़्यादा अनसेचुरेटेड कलर्स दिखाता है। डे लाइट शॉट्स देखो, यहाँ पर भी बहुत ही अनसेचुरेटेड है। अगर मैं स्किन टोन देखूँ तो बिल्कुल वॉश आउट सी लग रही है, मुझे नहीं पता ऐसा क्यों है। आर्टिफिशियल भी आप लोग को मैं दिखा देता हूँ, यहाँ पर भी वाइट बैलेंस बिल्कुल ऑफ रहता है, ये भी बहुत मतलब दिक्कत वाली बात है। लो लाइट में तो काफ़ी ज़्यादा स्ट्रगल करता है ये फ़ोन। मैं बेसमेंट की फ़ोटो दिखाता हूँ, यहाँ पर जो आपको डिटेल तो बिल्कुल भी नहीं दिखेगी। तो ये जो है लो लाइट तो सबसे ज़्यादा इसका मतलब डाउन साइड है इस OnePlus 8 के अंदर। पोर्ट्रेट मोड की फ़ोटोज़ दिखाऊं तो यहाँ पर भी आप देख सकते हैं कि एज डिटेक्शन वगैरह तो सब कुछ ठीक है, बट कलर्स पता नहीं क्यों बहुत ही ऑफ रहते हैं। तो ये वाली मेरे हिसाब से प्रॉब्लम जो है OnePlus को बहुत जल्दी सॉल्व करनी चाहिए। सेम चीज़ मैं फ्रंट कैमरे के बारे में कहना चाहूँगा। मैं आप लोग को हर लाइटिंग कंडीशन के अंदर फोटो दिखा देता हूँ, आप लोग खुद से कहोगे कि भाई कलर्स थोड़े से डालो यार, क्या कर रहे हैं पीछे की एआई जो है, इमेज प्रोसेसिंग जो है वो इतना अच्छा काम नहीं कर रही है जितना उसको करना चाहिए। ऐसा मुझे पर्सनली फील हुआ है। तो कैमरा जो है इस फ़ोन का सबसे ज़्यादा मुझे डाउन साइड लगी अगर मैं कंपेयर करूँ कॉम्पिटिशन से तो। वहीं पे मैंने इसके अंदर थोड़ी बहुत वीडियोस शूट कर कर देखी थी। वीडियोस में तो बहुत अच्छा परफॉर्म करता है यार, काफ़ी स्टेबल रहती है, ऑडियो भी बहुत अच्छे रिकॉर्ड करता है ये, आप लोग सैंपल देख ही गए होगे। तो इसमें तो मुझे कोई भी प्रॉब्लम फेस नहीं हुई है, काफ़ी अच्छी मतलब डिटेल कैप्चर करता है वीडियो के अंदर तो। बट वहीं पे रिवर्स है इसकी इमेज क्वालिटी के अंदर। आई विश जल्दी से इसको OnePlus ठीक करे, क्योंकि OnePlus 7T भी इतना अच्छा परफॉर्म कर जाता है नाइट के अंदर, खासकर नाइटस्केप मोड के अंदर, कि इसको तो भाई बहुत ज़रूरत है जल्दी से ऑप्टिमाइज़ होने की। अब मैं बात करना चाहूँगा अपने फेवरेट पार्ट के बारे में इस फ़ोन के बारे में, वो है परफॉर्मेंस। अब परफॉर्मेंस ने ना भाई सीरियसली मेरे को स्टिक कर कर रखा हुआ है इस फ़ोन से, और मैं हो सकता है कि फ्यूचर में भी OnePlus 8 Pro या फिर OnePlus 8 ही यूज़ करूँ। मुझे जो है यूआई में बहुत सीरियस लेता हूँ मैं, मेरे को फेवरेट जो है सैमसंग की वन यूआई है मेरी, जो इनकी 2.1 आई है, उसके आइकन्स वगैरह मुझे बहुत अच्छे लगते हैं, एनिमेशन बहुत ज़्यादा कमाल की रहती है। सेकंड फेवरेट मेरी ऑक्सीजन ओएस बन चुकी है अब। और हाँ, इसमें एक चीज़ मैं आप लोग को बता देता हूँ, कस्टमाइजेशन के बहुत सारे features देखने को मिल जाते हैं। जैसे कि मैंने स्टार्टिंग में बोला था कि सॉफ्टवेयर एक्सपीरियंस है जो कि आपको स्टिक कर कर रखेगा इस फ़ोन से। हम लोगों को पहले से पता है OnePlus की ना बहुत अच्छी हिस्ट्री रही है सॉफ्टवेयर डिपार्टमेंट के अंदर, हमेशा से लोग एक्स्ट्रा एक्स्ट्रा स्मूथ एक्सपीरियंस देते हुए आए हैं। शायद इसलिए ऊपर से 90 हर्ट्ज डलने के बाद तो सीरियसली भाई इन्होंने लिमिट्स हद से ज़्यादा पुश कर दी है। मैं वैसे आप लोग को बता देता हूँ, मैंने इसके अंदर gaming की थी।
मैंने अराउंड दो घंटे gaming की थी और 35 परसेंट के करीब करीब इसकी battery गई थी और थोड़े से मुझे फ्रेम ड्रॉप्स नहीं दिखे। बहुत ही ज़्यादा अच्छा इसके ग्राफिक्स थे और मेरे को बिल्कुल लैग फ्री एक्सपीरियंस मिला। लाइक पबजी का एक्सपीरियंस तो बहुत ज़्यादा कमाल का था। अगर आप gaming के लिए कोई भी फ़ोन ढूंढ रहे हो तो OnePlus 8 आपको बहुत ज़्यादा पसंद होने वाला है। और क्रेज़ी बात तो ये थी कि मुझे ये वार्म होता हुआ नहीं दिखा। दिल्ली का टेम्परेचर बहुत हाई है यार आजकल, चालीस डिग्री से ऊपर ही रहता है यहाँ पर, इतनी ज़्यादा गर्मी हो रखी है, फिर भी ये फ़ोन जो है ज़्यादा गर्म नहीं गया है। फोर्टी फाइव भी इसने जो क्रॉस नहीं किया है, तो ये बहुत ही अच्छा बेंचमार्क माना जाता है टेक इंडस्ट्री के अंदर। स्टिल अगर मैं रैम मैनेजमेंट के बारे में बात करूं तो वो भी बहुत अच्छा एक्सपीरियंस था मेरे हिसाब से। जब बड़ी हो छोटी ऐप्स हो सारी रैम में रहती है, तो बिल्कुल क्रेज़ी एक्सपीरियंस था। सॉफ्टवेयर जो इसका है ना फ़ोन का, मेरे हिसाब से ये आपको बहुत ही लॉन्ग टर्म तक स्टिक करने वाला है। वहीं पे मैंने एक चीज़ Twitter पे देखी थी कि जो है OnePlus अपने पुराने से पुराने फ़ोनों को भी आज के टाइम पे सॉफ्टवेयर अपडेट दे रहा है। तो भाई सीरियसली ये चीज़ सेम चीज़ जो है बाकी कंपनी को भी करनी चाहिए और ऐसा सॉफ्टवेयर का सपोर्ट जो है सारे ब्रांड को ज़रूर देना चाहिए। तो यहाँ पर OnePlus को एक और थम्स अप है मेरी तरफ से। अब बात कर लेते हैं battery लाइफ के बारे में। अब battery लाइफ में क्या आप लोग को थोड़े बहुत स्टैट्स बताऊं तो भाई खासकर चार्जिंग की स्पीड तो वही अपनी पुरानी OnePlus वाली है, काफ़ी फास्ट है। मुझे इससे ज़्यादा नीड भी नहीं लगती क्योंकि इतने मतलब काफ़ी जल्दी चार्ज हो जाता है, थर्टी मिनट्स में इनफ चार्ज हो जाता है फ़ोन कि आपका जो है आधे दिन से भी ज़्यादा निकल जाता है। स्टिल अगर मैं आपको थोड़ी बहुत यहाँ पर battery बैकअप के बारे में बताऊँ तो मैं सुबह इसको आठ बजे लेके निकलता था और रात के दस ग्यारह बजे तक भी इसकी battery ख़त्म नहीं होती थी, तब भी जो है twenty five thirty percent battery बच जाती थी। बहुत दिनों बाद ऐसा battery बैकअप देखने को मिला है, तो यहाँ पर OnePlus ने बहुत अच्छा काम किया ऑप्टिमाइजेशन के अंदर। शायद जो इसकी रैम हो गई या फिर जो प्रोसेसर हो गया स्नैपड्रैगन एट सिक्सटी फाइव, ये सारे बहुत ही एफिशिएंट बना देते होंगे और ऊपर से एंड्रॉइड टेन है, ऑक्सीजन ओ एस है, ये सारी चीज़ें जो है ना battery को बहुत अच्छे से ऑप्टिमाइज़ कर देती है। तो ऑटोमेटिकली फ़ोन का battery लाइफ मेरे को तो बहुत ज़्यादा पसंद आया है हर तरीके से। चार्जिंग स्पीड मैं इनको बोलूँगा कि अगर अपडेट कर दे तो बहुत अच्छी बात है। अगर मैं यहाँ पर स्पेसिफिकली डिज़ाइन के बारे में बात करूँ तो मैंने इसको यूज़ किया है केस के साथ, क्योंकि मैं फ़ोन को बहुत ज़्यादा रफली यूज़ करता हूँ और केस जो हमेशा सेफ साइड रहता है अगर ग्लास बॉडी वाला डिज़ाइन हो तो। और OnePlus की हिस्ट्री रही है कि इनके बैक पैनल पे बहुत जल्दी मतलब बहुत आसानी से टूट जाते हैं, गिरते ही बहुत ही छोटे मोटे ड्रॉप से भी। तो मैं आप लोग को रिकमेंड करूँगा कि आप लोग भी केस लगाओ। तो यहाँ पर जो है मैं स्क्रैच की गारंटी बिल्कुल नहीं ले रहा क्योंकि मैंने खुद केस के साथ यूज़ किया है, ये ओवर टाइम मैंने बात समझी है। बाकी जो इसमें बॉक्स के अंदर केस देखने को मिलता है मुझे वो बहुत ही लोकल क्वालिटी का लगा है और मैंने इसको ऑब्वियसली मेरे पास और कोई ऑप्शन नहीं था, ना ही मार्केट में और कोई OnePlus 8 के कोई खास कवर अवेलेबल है, मतलब दिल्ली के अंदर तो मुझे नहीं दिखे मेरे एरिया के आसपास। तो हाँ भाई कवर के भी ऑप्शन नहीं है, अभी मैं इस लोकल से कवर के साथ ही फंसा हुआ हूँ। आप लोग को ये भी बता देता हूँ क्लियर शब्दों में, एक्सीडेंटल टच बिल्कुल भी नहीं है, चाहे चैटिंग करो या फिर स्क्रॉल करो Instagram पर। अगर मैं बात करूँ इस फ़ोन की कॉल क्वालिटी के बारे में तो सीरियसली बहुत ही कमाल का इसका ईयरपीस देखने को मिल जाता है। स्पीकर्स की बात कर लेते हैं, बहुत ही ज़्यादा लाउड है। अगर मैं इसको कंपेयर करूँ आईफोन 11 प्रो मैक्स से जो मैं यूज़ करता हूँ डेली ड्राइवर में, तो है ना मेरी आदत है गाने सुनने की स्पीकर्स के अंदर ही, तो इसके काफ़ी ज़्यादा लाउड स्पीकर्स है। सीरियसली थम्स अप है OnePlus को।
वहीं पे अगर आप बात करूँ इसके फिंगरप्रिंट स्कैनर के बारे में तो भाई काफ़ी अच्छी ऑप्टिमाइजेशन की गई है। आई थिंक एल्गोरिथम इंप्रूव कर दिए गए है। लास्ट टाइम जो मैंने फिंगरप्रिंट स्कैनर ऐसे यूज़ किया था डिस्प्ले वाला, तो ना वो स्वेट में खुलते नहीं थे, बट भाई ये स्वेट में भी खुल जाता है क्योंकि गर्मी का टाइम है तो हाथों में पसीने आ जाते हैं। स्टिल ये काफ़ी अच्छा काम करता है। आई थिंक लेटेस्ट वेरिएंट डाला है इसके अंदर। नेटवर्क्स की बात करूँ तो सिंगल सिम मैंने यूज़ किया था इसका जियो के साथ दिल्ली के अंदर, तो मुझे कोई भी नेटवर्क में तो प्रॉब्लम नहीं आई है। फोर जी की स्पीड भी बिल्कुल कंसिस्टेंट रही है, जैसे कि मेरे आईफोन में भी रहती है। ओवरऑल मैं आप लोग को बता सकता हूँ, चाहे स्पीकर्स हो या फिर ओवरऑल जो डिज़ाइन के अंदर एथिक्स हो, ये सीरियसली बहुत ही ज़्यादा कमाल के है। जैसे कि अब मेरे को बहुत अच्छी बात ये लगी कि इन्होंने स्क्रीन को ना कर्व कर दिया है, जो कि एक्चुअली में बहुत ही अच्छा दिखता है फ्रंट से फ़ोन। तो यहाँ पर जो है मुझे कोई भी शिकायत नहीं है किसी भी तरीके की, खासकर स्पीकर्स तो मैं भूल नहीं पा रहा हूँ, बहुत ज़्यादा लाउड है। वहीं पर अगर मैं बात करूँ इसकी डिस्प्ले के बारे में, तो मैंने एक चीज़ नोटिस की कि जो मेरा स्टूडियो है यहाँ पर बहुत सारी लाइट लगी हुई है, तो ना इसमें हर टाइम मुझे फुल ब्राइटनेस रखनी पड़ रही थी या फिर नाइन्टी परसेंट तक तो रखनी पड़ रही थी, क्योंकि अगर मैं थोड़ी सी भी कम कर रहा था तो बहुत ज़्यादा डल हो जाती है डिस्प्ले। ऐसा मुझे नहीं पता, मतलब पहली बार ऐसे किसी फ़ोन के साथ ये चीज़ मतलब मैंने नोटिस की है, तो मेरे को आइडिया नहीं है कि ऐसा क्यों है। तो ये चीज़ जो है थोड़ी सी मुझे दिक्कत वाली लगी, मेरे को इरिटेट कर रही थी। लाइक इसकी जो ऑटो ब्राइटनेस भी है, मुझे उसमें भी प्रॉब्लम आ रही थी कि अगर मैं किसी भी एरिया में शिफ्ट करता हूँ, नो डाउट ये अच्छा मतलब उस लेवल के अकॉर्डिंग कर देता होगा, बट हाँ हर टाइम मुझे ना डिस्प्ले बहुत ही मतलब डल लग रही थी। मुझे आइडिया नहीं है कि ऐसा क्यों हो रहा था। वहीं पे अगर मैं बात करूँ इसके व्यूइंग एक्सपीरियंस के बारे में, तो मैं नेटफ्लिक्स पे चीज़ें देख रहा था। नो डाउट भाई डिस्प्ले की क्वालिटी बहुत अच्छी है अगर आप इसको फुल ब्राइटनेस में देखते हो। और ऊपर से जो है यहाँ पर हमें एक से एक जो है टच रिस्पॉन्स देखने को मिल जाता है। टच लिटरली बहुत ज़्यादा कमाल का है, और क्योंकि इसके अंदर हमें नाइन्टी हर्ट्ज़ का रिफ्रेश रेट देखने को मिल जाता है, Instagram या फिर Twitter जब स्क्रॉल करते हो भाई नेक्स्ट लेवल एक्सपीरियंस रहता है। मैं आप लोग मेरे चेहरे से समझ गए होंगे मैं कितना इंप्रेस होऊंगा इससे। सीरियसली नाइन्टी हर्ट्ज़ होने की वजह से ना फ़ोन जो है एक्स्ट्रा एक्स्ट्रा स्मूथ हो जाता है। तो मेरे हिसाब से ये फीचर अगर आपको मिल रहा है, अगर आप फ़ोन खरीदने का प्लान कर रहे हो, तो मेरे हिसाब से नाइन्टी हर्ट्ज़ के ऊपर आपको ज़ोर ज़रूर डालना चाहिए, दिन रात का फ़र्क देखने को मिलेगा। वहीं पे अगर मैं आप लोग को कलर्स के बारे में बात करूं तो यहाँ पर जो है ना डिस्प्ले सेटिंग के अंदर जो है एक एडवांस सेटिंग है इसकी, जो अगर आप कोई भी कंटेंट देखते हो यूट्यूब पे या फिर कहीं पे भी तो बहुत अच्छे पंची कलर्स बना देता है इसको। नो डाउट बहुत ज़्यादा अच्छे लगते हैं, बट अगर आपको नेचुरल कलर्स पसंद है तो आप डिस्प्ले सेटिंग के अंदर नेचुरल पे भी जा सकते हो। मैंने अभी नेचुरल करके देखा है, इतना मज़ा मज़ेदार नहीं लग रहा जितना वो एडवांस लग रहा था पंची कलर्स के साथ। तो चलो ठीक है, एक्सपीरियंस जो है मतलब पंची कलर्स में ज़्यादा आता है। मैं ये बता सकता हूँ आप लोग को डिस्प्ले जो है ना इसकी नेक्स्ट लेवल लगी हुई है, आप लोग बहुत ज़्यादा खुश होने वाले हो अगर आप इसको खरीदने का प्लान कर रहे हो तो। लास्ट में कंक्लूजन के बारे में बात कर लेते हैं कि आपको ये फ़ोन खरीदना चाहिए या फिर नहीं। तो आपकी सुपर हाई प्रायोरिटी अगर कैमरा नहीं है तो मेरे हिसाब से मार्केट में इससे ज़्यादा अच्छा फ़ोन कोई भी अवेलेबल नहीं है। इसकी कर्व डिस्प्ले, इसका डिज़ाइन और ऊपर से इसका सॉफ्टवेयर एक्सपीरियंस कोई भी मैच नहीं कर सकता गाइस, ये मैं आप लोग को ऑनेस्टली बता रहा हूँ। मुझे बहुत ज़्यादा पसंद आया फ़ोन, आप ज़रूर खरीद सकते हो, सुपर वैल्यू फॉर मनी लगा है मुझे अभी तक तो। हाँ मतलब फिर से रिपीट करूँगा, कैमरा बहुत बड़ी डाउन साइड है इसकी। यहाँ पर वीडियो खत्म हो जाती है। आप लोग मुझे बताना कि आप लोग को फ़ोन कैसा लगा। अगर पसंद आई हो आपको मेरी वीडियो तो यहाँ पर आप लाइक करके ज़रूर जाना और सब्सक्राइब करके हमारी TechGang चैनल में क्वालिटी भी रखते हैं। अगले मिलते हैं, Thanks for watching.